तो दोस्तों, आज के डिफेंस अपडेट सीरीज के दूसरे वीडियो में मैं आप लोगों को जिन महत्वपूर्ण अपडेटों के बारे में बताऊंगा उनमें सबसे पहला update Astra mark two Rudram anti radiation missile और स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपनों के अगले हफ्ते के टेस्ट है। जबकि वीडियो के दूसरे हिस्से में आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे अब भारत यूरोप से आर्टिलरी गनों के ऑर्डर को एक्सपेक्ट कर रहा है। जबकि दोस्तों, वीडियो के सबसे आखिरी हिस्से में मैं आप लोगों को इंडिया के द्वारा खरीदे जाने वाले नया जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के टेंडर को लेकर हुए हाल ही का एक बड़ा डेवलपमेंट के बारे में बताऊंगा। तो इन तीनों विषयों के बारे में डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, टाइम्स ऑफ इंडिया के एक रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया कई सारे इंडिजीनियस डेवलप किया हुआ एडवांस हथियारों के टेस्ट का तैयारी कर रहा है, जिनमें एयर टू एयर मिसाइल से शुरू करके anti-radiation missile और smart anti airfield weapon long range guided bomb तक शामिल है। defence sources की तरफ से बताया जा रहा है कि इस टेस्ट में कम से कम तीन मिसाइल, जिनमें अस्त्र मार्क वन सौ किलोमीटर रेंज वाले और अस्त्र मार्क टू एक सौ साठ किलोमीटर रेंज वाले beyond visual range air to air missile के साथ नया जनरेशन के anti-radiation missile NGARAM, जिसे कि Rudram-1 कहा जाता है, जिसका strike range करीबन डेढ़ सौ किलोमीटर है, उसे इसी महीने टेस्ट किया जा सकता है। रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि अस्त्र मार्क टू मिसाइलों के पहली बार live launch Sukhoi thirty M K I एयरक्राफ्टों से होगा। हालांकि उससे पहले मिसाइलों के कैरेज हैंडलिंग ट्रायल को भी अंजाम देना है और साथ ही साथ इसके डमी ड्रॉप को भी अंजाम देना है। अस्त्र मार्क वन ऑलरेडी प्रोडक्शन में जा चुका है, जिसे कि डिफेंस पीएसयू भारत डायनामिक्स की तरफ से निर्माण किया जा रहा है और इन मिसाइलों के सक्सेसफुल ट्रायल पहले ही समाप्त हो चुका है। हालांकि बताया यह जा रहा है कि फिलहाल मिसाइलों के जो टेस्ट होगा उसमें पहली बार की तरह रशियन ओरिजिन एजीएटी सीकर के जगह में इंडिजीनियस डेवलप किया हुआ सीकर का इस्तेमाल किया जाएगा और ये इंडिजीनियस सीकर के साथ मिसाइलों का पहला परीक्षण होगा। दूसरी तरफ ये भी बताया जा रहा है कि ये परीक्षण सुखोई थर्टी एम के आई एयरक्राफ्टों के द्वारा अंजाम दिया जाएगा। रिपोर्ट में दोस्तों ये भी बताया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से ऑलरेडी ढाई सौ अस्त्र मार्क वन मिसाइलों का ऑर्डर दिया गया है, जिन मिसाइलों का इस्तेमाल इंडियन एयरफोर्स के बेड़े के सुखोई थर्टी एम के आई एयरक्राफ्टों में होगा। हालांकि अस्त्र मार्क वन मिसाइलों को तेजस और मिग ट्वेंटी नाइन जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों में भी इंटीग्रेट करने का काम किया जा रहा है। दोस्तों, इसके अलावा सोर्सेस की तरफ से यह भी जानकारी दिया जा रहा है कि डीआरडीओ अस्त्र मार्क थ्री मिसाइलों के ऊपर भी काम कर रहा है, जो कि साढ़े तीन सौ किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल है और संभावित इसका टेस्ट इस साल के अंत में ही अंजाम दिया जाए। दोस्तों, अस्त्र सीरीज के ये जो सब मिसाइल है, असल में इसे all weather day and night capability वाला ऐसा मिसाइल कहा जाता है जो सुपरसोनिक हाईली एजेल फाइटर एयरक्राफ्टों को डिटेक्ट और ट्रैक करके डिस्ट्रॉय करने का क्षमता रखता है। इवन अगर एयरक्राफ्टों के पास highly capable counter measure system हो तब भी अस्त्र मिसाइल इन फाइटर एयरक्राफ्टों को तबाह करने में सक्षम है। दूसरी तरफ ये लॉन्ग रेंज का मिसाइल है, इस वजह से इसका इस्तेमाल करके इंडियन एयरफोर्स अपने बेड़े के एक्सपेंसिव रशियन, फ्रेंच और Israeli beyond visual range air to air मिसाइलों को रिप्लेस कर सकेगा। दोस्तों, अस्त्र सीरीज के मिसाइलों के अलावा इस महीने Rudram-1 मतलब नेक्स्ट जनरेशन anti-radiation मिसाइलों का भी परीक्षण किया जाएगा। दोस्तों, Rudram-1 असल में 150 किलोमीटर रेंज वाला एक anti-radiation missile है जो दुश्मन के एयर डिफेंस राडार और एयर डिफेंस सिस्टमों को तबाह करने में सक्षम है। डीआरडीओ रुद्रम श्रेणी के रुद्रम 2 और रुद्रम 3 मिसाइलों के ऊपर भी काम कर रहा है, जहां पे बताया जा रहा है कि रुद्रम 2 साढ़े तीन सौ किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल होगा, जबकि रुद्रम 3 साढ़े पांच सौ किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल होगा। और दोस्तों, ये मिसाइल असल में आईएनएस जीपीएस नेविगेशन से लैस है, जबकि इसके फाइनल अटैक के दरमियान पैसिव होमिंग हेड का इस्तेमाल किया जाता है। रुद्रम 2 मिसाइलों को लेकर भी बताया जा रहा है कि जल्द ही इसका टेस्ट शुरू हो सकता है। दोस्तों, रुद्रम श्रेणी के मिसाइलों को बेसिकली दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टमों को सप्रेस करने के लिए ही बनाया गया है, ताकि इंडियन एयरफोर्स के फाइटर एयरक्राफ्टों को बॉम्बिंग रन के लिए दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टमों का चिंता करना ना पड़े। हालांकि इसके अलावा बताया यह भी जा रहा है कि डीआरडीओ के द्वारा बनाया हुआ स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन का भी परीक्षण फिलहाल पाइपलाइन में है, जो कि एक प्रिसिशन गाइडेड बॉम्ब है जिसका इस्तेमाल दुश्मन के runway, bunkers, aircraft hangar, radar और अन्य रिइंफोर्स स्ट्रक्चरों को तबाह करने के लिए किया जा सकता है और इसका रेंज करीबन 100 किलोमीटर है। हालांकि इसके अलावा रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि 125 किलोग्राम के एक गाइडेड बॉम्ब को भी डीआरडीओ की तरफ से डेवलप किया जा रहा है, जो कि दो वेरिएंट में होगा, जिनमें एक variant satellite guided navigation system से लैस होगा, जबकि दूसरा variant electro optical imaging infrared seeker से लैस होगा। इस तरीके के बॉम्ब का इस्तेमाल सुखोई 30 एमकेआई और जैगुआर जैसे एयरक्राफ्टों में किया जा सकेगा और रिपोर्ट के मुताबिक एक सुखोई 30 एमकेआई एयरक्राफ्ट ऐसा करीबन 32 बॉम्बों को कैरी कर सकेगा। इवन इसके अलावा सेपरेटली 1000 किलोग्राम के गाइडेड बॉम्ब के भी डेवलपमेंट हो रहा है, जो कि 80 किलोमीटर रेंज का होगा और दुश्मन के इंफ्रास्ट्रक्चरों को काफी बारीकी से तबाह कर सकेगा। दोस्तों, अब चलिए वीडियो का दूसरा अपडेट मतलब भारत की तरफ से यूरोप से एक्सपेक्ट किए जाने वाले आर्टिलरी के ऑर्डर के बारे में जानते हैं। दोस्तों, रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि गन कैरेज फैक्ट्री जबलपुर को डिसॉल्व करके जो डिफेंस पीएसयू AWEIL का निर्माण किया गया है, मतलब advance weapon and equipment India limited का निर्माण किया गया है, वो फिलहाल यूरोप के किसी बड़े फार्म के एक बहुत बड़ा एक्सपोर्ट ऑर्डर को एक्सपेक्ट कर रहा है जो आर्टिलरी गन रिलेटेड है। रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि ये ऑर्डर छह दशमलव शून्य चार करोड़ रुपया का हो सकता है, पर advance weapon and equipment India limited के तरफ से अपने क्लाइंट के बारे में कोई जानकारी नहीं दिया गया और ना ही क्लाइंट का नाम का खुलासा किया गया है। हालांकि इससे पहले ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के गन कैरेज फैक्ट्री के द्वारा स्वीडन के हथियार मैन्युफैक्चरर बोफोर एवी को 155 मिलीमीटर बाई 52 कैलिबर के बैरल्स का एक्सपोर्ट किया गया था। और दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि बोफोर एवी वही कंपनी है जिससे भारत के द्वारा एटीज के मध्य में 155 मिलीमीटर के बोफोर आर्टिलरियों को खरीदा गया था। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि advance weapon and equipment India limited के तरफ से ही इंडियन आर्मी के लिए 155 मिलीमीटर बाई 45 कैलिबर के धनुष गनों का भी डेवलपमेंट किया गया है, जिसका हाल ही में ही फायरिंग ट्रायल को अंजाम दिया गया। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2018 में ऐसे 114 आर्टिलरियों को खरीदने को लेकर इंडियन आर्मी की तरफ से एक ऑर्डर दिया गया था, लेकिन 12 आर्टिलरियों को निर्माण करने के बाद कुछ इश्यू आया था और मैन्युफैक्चरिंग को एक तरीके से हॉल्ट किया हुआ था। और अब बताया जा रहा है कि बाकी के 102 आर्टिलरियों के मैन्युफैक्चरिंग को जल्द ही शुरू किया जाएगा और इंडियन आर्मी को डिलीवर किया जाएगा। दोस्तों अब चलिए वीडियो का सबसे आखिरी अपडेट मतलब इंडिया के द्वारा खरीदे जाने वाले फाइटर एयरक्राफ्टों के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि शायद इंडियन एयरफोर्स की तरफ से अपने बेड़े के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए आइदर 80 एडिशनल राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदा जाएगा या फिर 114 अलग टाइप के एयरक्राफ्टों के डील को आगे बढ़ाया जाएगा। हालांकि एक सेकेंड थॉट के रूप में यह भी जानकारी दिया गया था कि इंडिया सेकेंड बैच के राफेल एयरक्राफ्टों को भी खरीद सकता है, जो कि संभावित ऑलरेडी ऑर्डर किया हुआ 36 राफेलों के डिलीवरी के बाद चर्चा में आ सकता है। जबकि दोस्तों कुछ रिपोर्टों का यह भी कहना है कि फ्रेंच जेटों के कॉस्ट के वजह से शायद इंडियन एयरफोर्स इस तरीके के सोच को रद्द कर सकता है। दूसरी तरफ यह भी बताया जा रहा है कि फ्रांस की तरफ से यह भरोसा दिया गया है कि इंडियन एयरफोर्स अगर बड़े मात्रा में एयरक्राफ्टों को खरीदता है तो मेक इन इंडिया राफेल एयरक्राफ्टों का कीमत ऑलरेडी खरीदा गया छत्तीस राफेल एयरक्राफ्टों के मुकाबले में कम हो सकता है। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो हाल ही में ही यूनाइटेड अरब अमीरात और फ्रांस के बीच में भी एक बड़ा डिफेंस डील हुआ है, जिसका लागत 19 बिलियन डॉलर कहा जा रहा है, जिसमें यूनाइटेड अरब अमीरात के द्वारा फ्रांस से 80 राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट और 12 मिलिट्री हेलीकॉप्टरों को खरीदा जा रहा है। और दोस्तों अगर इंडियन एयरफोर्स के द्वारा मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत फ्रांस से 80 राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदा जाता है तो रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इसका कॉस्ट 20 से 22 बिलियन डॉलर तक हो सकता है, क्योंकि इसमें ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी और कई तरीके के एसोसिएटेड टैक्सेस शामिल होगा, जो कि कुल लागत को बढ़ा सकता है। हालांकि इसे एक ऑल्टरनेटिव सोच के रूप में ही देखा जा रहा है, जबकि originally Indian air force M R F A के अंतर्गत 114 फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया है, लेकिन इसे लेकर अब तक किसी भी तरीके का रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल नहीं आया। इस टेंडर में भी राफेल को ही फ्रंट रनर के रूप में देखा जा रहा है। पर दोस्तों टेंडर में राफेल को अगर किसी एक मामले में मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है तो वो है इसका कॉस्ट। ऑलरेडी दोस्तों बताया जा रहा है कि ये जो प्रोजेक्ट था इसका लागत या फिर कहे तो वैल्यू 10 बिलियन डॉलर रखा गया था, जो अब तक बढ़ के 15 बिलियन डॉलर तक पहुंच चुका है। पर दोस्तों वहीं पे कुछ सोर्सेस का ये भी कहना है कि इंडियन एयरफोर्स फिलहाल किसी और टाइप के एयरक्राफ्टों को, मतलब एक एडिशनल टाइप के एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल करने का पक्ष में नहीं है, क्योंकि इससे एडिशनल ट्रेनिंग इंफ्रास्ट्रक्चर का आवश्यकता पड़ेगा। दूसरी तरफ देखा जाए तो इंडियन एयरफोर्स के सामने कई सारे देशों के बेहतरीन फाइटर एयरक्राफ्टों का ऑफर आ चुका है, जिनमें एफ फिफ्टीन ई एक्स को एक ऑल्टरनेटिव के रूप में भी देखा जा रहा है और बोइंग की तरफ से इसे काफी जोर शोर से प्रमोट भी किया जा रहा है, ऑफर भी किया जा रहा है। हालांकि एफ फिफ्टीन ई एक्स भी कोई सस्ता एयरक्राफ्ट नहीं है, क्योंकि इसके हाल ही के इंडोनेशिया के डील को अगर देखा जाए तो इंडोनेशिया के द्वारा ऐसे छत्तीस एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर थर्टीन पॉइंट नाइन बिलियन डॉलर खर्चा किया गया है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।